गुड आफ्टरनून आज हम बात करने वाले हैं कुओ channeling की और कुओ channeling में पुनर्जन्म के बारे में उन्होंने क्या कहा है। तो पूछताछ करने वाले ने कहा कि पृथ्वी पर कुछ धर्म है जो मानते हैं कि ये जीवन एक पुनर्जन्म चक्र जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं एक संघर्ष है जिसे आप स्वयं से मुक्त करते हैं। निरंतर पुनर्जन्म से मुक्त होने के लिए दूसरे शब्दों में जिसे आप जीवन कहते हैं, हमारा भ्रम एक नकारात्मक चीज है या कम से कम कुछ ऐसा है जिसे सहन करना किसी व्यक्ति के लिए बहुत मुश्किल है। क्या ये उस तरीके से मेल खाता है जिसे आप समझते हैं कि ये हो रहा है? क्या हम किसी तरह मुक्त हो रहे हैं या जैसा कि आप कह रहे हैं हम सीखने की राह पर हैं? तो कुओ channeling जब होती थी या उससे पहले भी जो भी channeling होती थी, कई बार channeling कभी हैथॉन करता था, कभी लातवी। तो ज़रूरी नहीं है क्योंकि कुओ जो है वो हैथॉन, लातवी और रा तीनों का एक संगठन था या है। तो कभी रा जवाब देता था, कभी लातवी, कभी हैथॉन, तो कभी तीनों मिलकर जवाब देते थे। अब वो कैसे हम मुझे नहीं पता, लेकिन ये वाला जवाब लातवी ने दिया है। और लातवी कहते हैं कि आपके प्रश्न से अवगत हूँ, सीखने की प्रक्रिया जो भूलने के भ्रम के भीतर जीवन भर के उपयोग से पूरी होती है, कई लोगों के लिए काफी कठिन होती है, क्योंकि जैसे ही कोई इस भ्रम में प्रवेश करता है उसे ये भूल जाना पड़ता है कि सभी सृष्टि की एकता प्रत्येक के लिए मौजूद है। भूल जाते हैं वो। इकाई मतलब इंसान और वास्तव में स्वयं के लिए, किसी को आ, सबके लिए और खुद के लिए भी, किसी को अपने लिए निर्धारित पाठों की सटीक प्रोग्रामिंग को भूल जाना चाहिए और केवल सबसे छोटे और सरल आवेगों द्वारा भ्रम के भीतर काम करना चाहिए, जिसे आपके कई लोगों ने अभी भी भीतर की छोटी आवाज कहते हैं, जिसे आपके कई लोग आ, अभी भी अंदर की, भीतर की, मन की छोटी सी आवाज कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि इन जब इंसान पैदा होता है तो होता ये है कि भूलने का पर्दा लगता है, और भूलने का पर्दा लगता है तो बहुत सारी चीज़ें जो जाने कितने जन्मों से सीखी हैं या आ, पहले सीखी हुई हैं, वो सारी इंस, आ, इस माया जाल में आने के बाद इंसान भूल जाता है और छोटी-छोटी चीज़ें जो है वो याद रह जाती हैं या यूँ कह लो कि स्वभाव बन जाती हैं। तो जिसे बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि मन की आवाज़, मेरा मन ऐसा कहता है।
इंट्यूशन का ताल्लुक भी इसी से है, क्योंकि वो सारी जन्मों की प्रोग्रामिंग या अलग अलग घनत्वताओं से जो आप होकर आए हो, पहली दूसरी घनत्वता के सारे जन्मों से आप होकर आए हो, उसकी जो प्रोग्रामिंग है, तो उसकी जो प्रोग्रामिंग है वो सबकॉन्शियस माइंड में रह जाती है। तो आम, वो कहते हैं कि किसी को भी ये भूल आ, किसी को ये भूल जाना चाहिए कि सच तो ये है कि कोई भी खतरा या कठिनाई, किसी को ये भूल जाना चाहिए, मस्ट फॉरगेट। अच्छा, कि सच तो ये है कि कोई भी खतरा या कठिनाई इतना बड़ा नहीं है कि उससे सब पर विजय पाने के लिए आवश्यक प्रेम ना मिल सके। पर ये भूल क्यों जाना चाहिए? ओके, क्योंकि जब तक भूलोगे नहीं तब तक ढूंढोगे नहीं। भूलना आवश्यक है ताकि जो पार्ट स्वयं के लिए निर्धारित किए गए हैं अपने सोल कॉन्ट्रैक्ट में, उन्हें अवतार के भीतर स्वतंत्र इच्छा से चुना जा सके। और इस चयन के द्वारा फिल्म आई थी अवतार, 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 विष्णु के दश अवतार। तो अवतार मतलब मतलब कि इस शरीर में जन्म लेना, आ, उन्हें अवतार के भीतर स्वतंत्र इच्छा से चुना जा सके और इस चयन के द्वारा मन, शरीर, आत्मा परिसर के भीतर और अधिक गहराई से अंतर्निहित हो जाएं, जो कि वो हैं इस तरह के समाहित, एक मिनट, जो इंसान है उसे अपने मन के अंदर इतनी गहराई से उतर जाना चाहिए इस तरह से कि जो भी सीखना है और जो भी बताना है या उस सीख को दर्शाना है वो आपकी जिंदगी का और आपके स्वभाव का एक हिस्सा बन जाए इतनी सुंदरता से आ, के चाहकर भी कभी उसे भूल ना पाओ। आ, ए, ये ऐसा है कि जैसे कि खेल को हम कहेंगे पूरी तरह से अवतरित अनुभव के भीतर पुनः सीखने की आवश्यकता है, और जब ये पुनः सीखना होता है तो सबक सीख लिया गया है और किसी भी चीज से मुक्त होने के कोई आवश्यकता नहीं है। आम, कोई खेल आपने सीखा, खेला और एक बार उसे खेल लिया तो इतनी बेहतर तरीके से उसका अभ्यास कर करके उसे इस तरह से खेल लिया कि वो आपका एक अनुभव इस तरह से बन गया कि आपको, आप कभी उसे भूल नहीं पाओगे और आपका एक स्वभाव बन जाएगा वो। और क्योंकि इंसान ने अवतरित अनुभव की प्राकृतिक प्रगति के एक भाग के रूप में खुद को मुक्त किया। प्रत्येक ने जो अच्छी तरह से नहीं सीखा था उससे पिछली सीख पर निर्माण किया, एक संरचना के रूप में निर्माण किया, पत्थर पर मजबूती से और संरचना के प्रत्येक हिस्से को सावधानी पूर्वक रखा। एक मिनट, ये ये बहुत लंबा सेंटेंस है, इसको गूगल ने ही तीन टुकड़ों में कर दिया। तो जिस तरह से हम कोई खेल खेलते हैं और उसे दोबारा सीखने की कोशिश, मतलब बार बार सीखते हैं, उसका अभ्यास करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो इस तरह से सीख जाते हैं कि हम उससे फिर कभी अलग नहीं हो पाते। वो हमारे इस जन्म, इस शरीर, इस जिंदगी का एक स्वाभाविक हिस्सा बन जाता है, जिसके ऊपर मतलब कि जो पिछले जन्मों में हम सीख कर आए हैं उसके ऊपर परत दर परत वो एक तरह से बनता जाता है जो हमने पहले ठीक से नहीं सीखा था। सपोजिंग पहले एक जन्म में हम डूब के मर गए थे, उसके बाद के जन्म में हमने थोड़ा थोड़ा तैरना सीख लिया, लेकिन आम, इस जन्म में आ, हमने प्रॉपर ट्रेनिंग क्लासेस ली स्विमिंग की और सिर्फ वो ऐसे ऐसे वाला नहीं सीखा या सिर्फ ऐसे ऐसे वाला नहीं सीखा, हर तरह से तैरना सीखा और उसको हमारी सीख को और गूढ़ कर दिया। अम, हाँ हाँ सही। तो आगे वो कहते हैं, अवतरित अनुभव के भीतर कई लोगों को जो कठिनाई महसूस होती है, जिसके कारण कई लोगों को ये महसूस होता है कि जन्म, मृत्यु और पुनर्जन्म के इस चक्र से मुक्त होने की आवश्यकता है, ये वो गुण है जो पाठों को अधिक स्पष्ट रूप से अनुभव करने, अधिक तीव्रता से व्यक्त करने और अधिक बनने की अनुमति देता है। हम यहाँ पर जन्मों से मुक्त होना चाहते हैं और वो हमें कहता है कि नहीं होना चाहिए क्योंकि यहीं से तुम सीखते हो। ये प्रभु, मैं हंसू कि मैं रो। ठीक है, पर ये तो हमारा आखिरी जन्म है, ये ये इसके बाद तो आगे चौथी घनत्वता में है, अब तो तीसरी घनत्वता हमारी खत्म हो गई। तो अरे हम्म, सच्ची मेरा ये हाल हो रहा है कि मेरे आंखों से आंसू आ रहे हैं, मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं हंसू कि मैं रोऊं।
अधिक तीव्रता से व्यक्त करने और अधिक बनने की अनुमति देता है। पूरी तरह से इकाई का एक हिस्सा है ताकि वह प्रत्येक पाठ के माध्यम से खुद को और निर्माता को पूरी तरह से जान सके। ठीक है निर्माता, मैं तुझे पूरी तरह से जानूँगी और तू भी मुझे पूरी तरह से जान और तू भी इस जिंदगी का अनुभव पूरी तरह से ले। <laughs> ये था पुनर्जन्म। आगे एक और आ रहा है। <laughs> सॉरी।